आकाशवाणी भोपाल के समाचार प्रभाग से प्रस्तुत है हरदा जिले की चिट्ठी। आलेख लोमिश गौर, वाचन स्वर रत्नेश सोनी। कृषि विकास एवं किसान कल्याण मंत्री कमल पटेल ने कल नर्मदा जयंती के अवसर पर हंडिया में मां नर्मदा की पूजा आरती की एवं 300 मीटर चुनरी मां नर्मदा को ओढ़ाकर क्षेत्र की खुशहाली की कामना की। जिले में कोरोना पर प्रभावी रूप से नियंत्रण में सफलता मिल रही है। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर किशोर कुमार नागवंशी ने बताया कि कल शुक्रवार को कुल छियानवे सैंपल की रिपोर्ट प्राप्त हुई। इसमें एक रिपोर्ट पॉजिटिव तथा पंचानवे सैंपल की रिपोर्ट नेगेटिव प्राप्त हुई। पॉजिटिव रिपोर्ट शिवम वाटिका हरदा निवासी 28 वर्षीय पुरुष की है। वर्तमान में कोरोना संक्रमण के सक्रिय मरीजों की संख्या 10 है और 2075 मरीज स्वस्थ होकर डिस्चार्ज हो चुके हैं। जिला आपूर्ति अधिकारी हरदा ने जानकारी देते हुए बताया कि खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता संरक्षण संचालनालय भोपाल से प्राप्त निर्देशानुसार रबी उपार्जन वर्ष 2021-22 के अंतर्गत समर्थन मूल्य पर गेहूं उपार्जन हेतु ई उपार्जन पोर्टल पर किसान पंजीयन की अवधि 20 फरवरी से बढ़ाकर 25 फरवरी तक की गई है। अपर जिला न्यायाधीश एवं सचिव जिला विधिक सेवा प्राधिकरण हरदा के एस शाक्य ने बताया कि नेशनल लोक अदालत का आयोजन 10 अप्रैल को जिला न्यायालय हरदा में किया जाएगा। उन्होंने नेशनल लोक अदालत में बीमा कंपनी के अधिवक्ताओं को अधिक से अधिक प्रकरण लोक अदालत के माध्यम से उभयलिंगी व्यक्तियों को समान अधिकार, कल्याण संबंधी उपाय, शिक्षा तक पहुंच सहित विभिन्न सरकारी सुविधाओं का लाभ दिलाने के लिए हाल ही में कलेक्टर श्री संजय गुप्ता द्वारा जिले के पांच ट्रांसजेंडर लताबाई, हिनाबाई, लता सुदामा एवं रंजीताबाई को पहचान प्रमाण पत्र एवं पहचान पत्र वितरित किए गए। इस दौरान कलेक्टर श्री गुप्ताश ने सिविल सर्जन सह अस्पताल अधीक्षक हरदा को जिले के सभी ट्रांसजेंडर के आयुष्मान कार्ड बनाए जाने हेतु निर्देश दिए। सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा थीम पर केंद्रित बत्तीसवां सड़क सुरक्षा माह के समापन दिवस पर शहर में छह किलोमीटर मैराथन दौड़ का आयोजन किया गया, जिसमें जिला कलेक्टर एवं पुलिस अधीक्षक व अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक सहित राजस्व एवं पुलिस के अनुविभागीय अधिकारी व थाना प्रभारी सहित लगभग 250 प्रतिभागियों ने मैराथन में दौड़कर यातायात जागरूकता का संदेश दिया। यह मैराथन दौड़ खंडवा बाईपास चौराहे से शुरू होकर पुलिस लाइन से पुनः वापस खंडवा बाईपास चौराहे पर छह किलोमीटर की दूरी तय कर समाप्त हुई। खंडवा रोड मसन गांव हरदा पर ओवरलोड यात्री वाहनों तथा बकाया टैक्स वाले वाहनों के विरुद्ध चेकिंग कार्यवाही की गई। कार्यवाही के दौरान क्षमता से अधिक यात्री बैठे पाए जाने के कारण दो बसों पर पांच हजार रुपये का जुर्माना किया गया तथा चार अन्य वाहनों पर मोटर व्हीकल एक्ट के उल्लंघन करने वाले वाहनों के विरुद्ध चार हज़ार पाँच सौ की चालानी कार्रवाई की गई। मध्य प्रदेश शासन महिला एवं बाल विकास विभाग के द्वारा कोविड 19 के खिलाफ मध्य प्रदेश की आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की संघर्ष और वीरता की कहानियों को प्रकाशित किया गया है। कुल प्रकाशित 20 कहानियों में से शहर की आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सीमा सोनी की सफलता की कहानी को भी प्रकाशित किया गया है। कोरोना काल में श्रीमती सीमा सोनी के क्षेत्र के एक गरीब परिवार के 24 वर्षीय लड़के ने आत्महत्या कर ली, जिससे पूरा परिवार शोकाकुल हो गया और तनाव एवं सदमे में था। मृतक के भाई और बहन अपने भाई के नुकसान का सामना करने में सक्षम नहीं थे। उन्होंने अपने जीवन को भी समाप्त करने का प्रयास किया। ऐसे वक्त में सीमा ने इस परिवार की बहुत सहायता की। सीमा ने उनकी स्थिति को समझने में दोनों के साथ गहराई से मिलकर बातचीत की और उनके तनाव को कम करने में लगातार मनोसामाजिक सहयोग प्रदान किया। सीमा के इस दृष्टिकोण से परिवार को इस स्थिति का सामना करने में काफ़ी मदद मिली। शासन द्वारा उनके इस कार्य को सराहा गया। नेहरू युवा केंद्र जिला सलाहकार समिति की बैठक कलेक्टर सभागृह में आयोजित की गई। बैठक में जिला युवा अधिकारी श्रीमती मोनिका चौधरी द्वारा नेहरू युवा केंद्र हरदा द्वारा किए गए कार्यों और सड़क सुरक्षा, कोरोना रोकथाम तथा नेहरू युवा केंद्र के लिए किए जा रहे नवाचार कार्यों का प्रस्तुतिकरण किया गया। कलेक्टर संजय गुप्ता ने कहा कि नेहरू युवा केंद्र हरदा शासकीय योजनाओं के क्रियान्वयन में अहम भूमिका निभाएँ और युवा मंडल के माध्यम से ज़िले में अपना महत्वपूर्ण योगदान दें। इसी के साथ हरदा ज़िले की चिट्ठी समाप्त हुई।